प्यारे दोस्तों और पुनात्माओ ओम नमोश्वाए आज हम बात करते हैं गड़ी की और पहले इसका हम सार जो है उस पे विराग बनाते हैं गड़ी गड़ी प्यारी गड़ी समय को बताती है अपना फर्ज निभाती है जीवन को दिशा दिखलाती है सकरात्मक तरंगों से भग उजवल बनाती है गड़ी की शक्ती महान है इसकी घर में अपनी ही शान है गड़ी का सम्मान करो ये सब कश्ट मिटाती है हमें समय का महत्त समझाती है अपनी टन टन और टिक टिक से नकरात्मक उरजाओं को बगाती है और सकरात्मक तरंगें फेलाती है खूब अपना फर्द निबाती है गड़ी गड़ी प्यारी गड़ी तो दोस्तों जो घर में गड़ी है उसके उपर ये विराग है पुनात्माओं आज कल हम बात जो करते हैं कि गड़ी को सब लोग अपने घरों में आफिस में दुकान पे या फैक्टरी में लगाते हैं और लगी होती है सबके जादतर लोग इसको समझे बिना जहां जगा मिलती है लगा देते हैं अब अगर गड़ी गलसतान पर लग जाए तो बहुत नुकसान करती है क्योंकि विज्ञान भी मानता है कि हर चीज उर्जा तरंगे छोड़ती है इसलिए घर की वाइबरेशन को परभावित करती है दोस्तो हम जीवन में सबसे ज़्यादा परभावित समय से होते हैं समय का हमारे कर्मों पर गहरा परभाव पड़ता है गड़ी समय को दर्शाती है और हर पल टिक टिक करती हुई फुर्क्वेंसी क्रेट करती है या कह सकते हैं उर्जाएं जो तरंगों वालिया उनको छोड़ती है तिक तिक से सकंदन पैदा होता है यही फुर्क्वेंसी या सकंदन अच्छाई बुराई का कारण बन जाता है दुनिया में हर वस्तू की वाइबरेशन होती है कभी कभी घर का स्वामी कितनी भी मेनद करे फाइदा नहीं होता क्योंकि गड़ी गलत दिशा में लगने से या लगाने से पॉजिटिव तरंगों में 24 गेंटे कमी होती रहती है क्योंकि गड़ी काड़ती रहती है पॉजिटिव तरंगों को अब घर की वाइबरेशन का चार्ट क्या है सुपर वाइबरेशन कहां से मिलेगी सौथ टू नॉर्थ बेस्ट वाइबरेशन कहां से मिलेगी इस्ट टू वेस्ट बेटर वाइबरेशन कहां से मिलेगी वेस्ट टू इस्ट और वर्स्ट वाइबरेशन कहां से मिलेगी नॉर्थ टू सौथ ये चार्ट हम वीडियो में रखकर गड़ी लगानी है तो ये चार्ट को जरूर देख लें आप जब गड़ी लगाएं अब दोस्तों क्या है कि गड़ी लगाने में कौन-कौन सी साफदानिया है रखनी चाहिए हमको नमबर वन है दखिन दिशा में नहीं लगानी चाहिए क्योंकि ये यम लोग की दिशा है दूसरा है नौर्थ इस में भी नहीं लगानी चाहिए इस दिशा में गड़ी लगाने पर आपको लगेगा कि आप जीवन में कुछ नहीं कर पाए आपको डिप्रेशन होगा टैंशन रहेगी तीसरा नमबर गड़ी का आकार पूरा गोल हो या अंडाकार हो क्योंकि ये शेप प्रित्वी माता को रेप्रेजेंट करती है आज का लोग सजावट के लिए अलग अलग तरह की गड़ी लगा लेते हैं और वह नुक्सान करती हैं अब जैसे सुकेर गड़ी को भी बगवान जी की फोटो बनवा लेते हैं जो गलत है क्योंकि गड़ी पर दूल मिट्टी जाले लगे रहते हैं ज्यादा लोग सफाई नहीं करते उसकी और बगवान जी को तो दूप बती और दिया जलाना है नहीं तो जो बगवान जी की शक्तियों का अपमान होता है नहीं लगाए नहीं तो अक्सर देखो लोगों की कबड़ के डिरार में कितनी खाली गड़ियां पड़ी रहती हैं छटा नमबर गड़ी किसी को गिफ्ट मत दें अपनी परसनल गड़ी क्योंकि अगर समझो आपका भागी अच्छा है तो वो उस व्यक्ति को चला जाएगा पर अगर आपका समझो भागे खराब है तो उसका भी नुक्सान हो जाएगा तो दोनों तरफ से नुक्सान ही है अब सात्मा नमबर बंद गड़ी घर में कभी मत रखो नहीं तो किस्मत के रास्ते बंद हो जाते हैं सोल ब्लॉक जिस हो जाते हैं ये एक बहुत बड़ी बा गड़ी को साइड पर लगाए या साइड पर रखें नाइन्थ नमबर गड़ी कभी भी सोने वाले बेड मतलब सिर की दिशा में साइड टेवल पर मत लगाओ इससे स्ट्रेस बढ़ती है वाइफ हस्बेंड के समंध डिस्टर्ब रहेंगे नींद भी डिस्टर्ब रहेगी क्योंकि गड़ी नरंतर वाइबरेशन छोड़ती रहती है टिक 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 टन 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 और आपने देखा होगा कि आज कल हस्बन वाइब की रेलेशन ज्यादा अच्छे नहीं है और दस्वा नमबर जिनका शुकर नीज का हो वहाँ तो संतान में बहुत दिखते आए अगर वो गड़ी बैड के जहां सोते हैं सराने के उपर लगा देंगे तो इस बात का ध्यान रखना है कि बिलकुल नहीं लगानी वहाँ फिर ग्यारमा नमबर जो है क्वैंटम फिजिस के अनुसार जो में जो दर्वाजा है उस पे भी गड़ी नहीं लगानी क्योंकि नही होगा कि दर्वाजा खुलता है बंद होता है और गड़ी तो चलती रहती है तो वह पॉजिटिव तरंगों को काड़ देगी और आपका नुक्सान हो जाएगा तो दोस्तों समय सब कुछ हील कर सकता है ताइम इस ग्रेट हीलर और गड़ी का सीधा लिंक समय से है अब गड़ी कहां कैसे और किस दिशा में लगाए ताँकि ये सकरातमक तरंगें प्यादा करें जिससे घर में सुक शान्ती खुशी रहे यही हम समय से चाहते हैं और गड़ी इसको रिप्रेजेंट करती है समय को पहला नौर्थ डिरेक्शन इज अबाउट वाटर है नौर्थ की दवार पर लगाने से घर में फनेंशल बरकत होती है को बेर देवता खुश होते है और इसका लेकिन कलर वाइट और ब्लू रंग का होना चाहिए तो बहुत बढ़िया हो जाएगा धन दौलत खूब लेकिन ये बुडम फ्रेम के उपर हो और इसका रंग हरा हो तो ये सकरात्मक उर्जा पैदा करेगी ये बात का ध्यान रखना है तीसरा है गड़ी वेस्ट में भी लगा सकते हैं क्योंकि ये लाब प्रॉफिट की डिरेक्शन है लेकिन इसमें गड़ी जो मेटैलिक कलर की ह होता है इस तरह तरह आप लगा सकते हैं फूर्थ नंबर सौथ वेस्ट में घड़ी को आप लगा सकते हैं क्योंकि ये अर्थ मेतिरियल को स्टेबिलाइज करेगी और फैमिली बोन्ड को तो अच्छा करेगी, रिष्टी अच्छे हो जाएंगे बच्चों के और माँ बाप के, पांचमा नमबर, गड़ी को सीधा टांगे, साफ करते रहें, और हमेशा द्वार पर लगाएं, टेड़ी मेड़ी गड़ी नहीं रखनी है, छटा नमबर, गड़ी को कभी पीछे ना र गड़ी पर समय की मेड़ीटेशन करने चाहिए, क्योंकि गड़ी क्लॉकवाइज चलती है, टक टक आपने देखा होगा, क्लॉकवाइज, और आपको जीत की और ले जाती है, तो ऐसी मेड़ीटेशन में आप विजुलाइज करें कि आप तरक्की कर रहे हैं, तरक्की कर रह प्रभु को प्यार कर रहे हैं, अच्छी अच्छी बातों की तरफ बढ़ रहे हैं, मतलब पॉजिक्टिविटी की तरफ बढ़ रहे हैं, तो दोस्तो, क्लॉक जो है गड़ी, घर की एक जरूरी चीज है, जो वक्त बताती है और गर की डेकोरेशन में भी काम आती है, धीरे ध जो है संडायल से अधूनिक डिजिटल टाइम पीस बन गई है, हम हर कमरे में गड़ी लगाना चाहते हैं, या कम से कम लाउंज में तो लगाते ही हैं, और डेकोर के साथ मैच भी करवाते हैं, अब हमें क्या करना है कि गड़ी लगाने से पहले वस्तू डिरेक्शन, इसके और घर की सकरात्मक तरंगों के फ्लो को ध्यान में रखके गड़ी को हमें लगाना है, और कोशिच करें नौर्थ, वेस्ट और इस्ट की दवार पर ही लगाएं, और हमेशा दिन में एक बार आप वस्तू मंतर का भी अगर जाप कर लेंगे, क्योंकि गड़ी का सीधा लिंक समय से है, समय वस्तू के अदिन है, उसका लिंक हम लास्ट पे डाल देंगे, तो दोस्तों ये गड़ी लगाने से आपके जीवन में अनंद और खुशियं जरूर आएंगी, अब ये वीडियो पूरा देखके अगर आपको अच्छा लगे, तो शेर करो और अपने दोस्तों कि दूचर लगाने से आपके जुश मेंईगे, तो बने दोस्तों दोस्तू कि बाल देंगे, जुझा झन्यों अरे बीवीडियों, कि जज तो वस마